नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हां, रात को सोते वक्त भुनी हुई दो लौंग खाने से जो होगा आपने कभी सपने में नहीं सोचा होगा। यह है आज का हमारा टॉपिक आप सभी के लिए। वर्तमान समय में प्रदूषण के कारण सांस लेना मुश्किल हो गया है। हम प्रत्येक सांस के साथ अपने शरीर के अंदर कई प्रकार के कीटाणुओं का सेवन करते हैं एवं अधिक भाग दौड़ के कारण हम अपने शरीर पर वैसे भी कम ही ध्यान दे पाते हैं, जिससे हमारा स्वास्थ्य काफ़ी कमज़ोर रहता है या हमें कई प्रकार की बीमारियां होती रहती हैं, जिसके लिए हम कई प्रकार की दवाओं का सेवन भी करते हैं, जिससे हमें आर्थिक नुकसान काफ़ी होता है। लौंग तो आप सभी ने देखी होगी या फिर आप उसका सेवन भी करते होंगे। ज़्यादातर इसका सेवन आप सब्जी का स्वाद बढ़ाने के लिए करते हैं या फिर छोटी-मोटी बीमारियों में भी इसका सेवन होता है। दोस्तों, आज जो हम आपको उपाय बताने जा रहे हैं और अगर आप वह उपाय करते हैं तो आपको काफ़ी समस्याओं से छुटकारा मिल जाएगा। अगर आप रात को सोते वक्त दो या तीन लौंग अंगारों पर सेक कर अर्थात भून कर खाएंगे तो इससे आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। ध्यान रहे, ज़्यादा देर अंगारे पर रखने से यह जल जाएगी एवं इसके औषधीय गुण खत्म हो जाएंगे, नष्ट हो जाएंगे। असली लौंग की सबसे पहले पहचान जान लेते हैं। दुकानदार बेचने वाले लौंग में तेल निकला हुआ लौंग मिला देते हैं। अगर लौंग में झुर्रियाँ पड़ी हों तो समझें कि यह तेल निकाली हुई लौंग है, उसे न खरीदें। लौंग से बहुत सी प्राकृतिक औषधियाँ बनती हैं। आज हम आपको बताएंगे कि एक लौंग कितना कमाल का होता है। आइए जानते हैं लौंग के फायदों के बारे में। रात को लौंग से होने वाले सात फायदे। श्वसन संक्रमण से छुटकारा मिलता है। लौंग एक प्राकृतिक दर्द निवारक है और साथ ही यह रोगाणु से भी बचाता है। भुना हुआ लौंग गले की खराश से छुटकारा पाने में मदद करता है। दांत दर्द से आराम। जी हाँ, आप कपास के एक टुकड़े की सहायता से थोड़ा सा लौंग का तेल या भुना हुआ लौंग का चूर्ण पीड़ादायक दांत या अपने मसूड़ों पर लगाकर दर्द को कम कर सकते हैं। इसके अलावा यह संक्रमण को भी कम करेगा, सूजन को ये कम करता है। पीड़ादायक मांसपेशियों की मालिश के लिए लौंग तेल का उपयोग करें, इससे आपको जल्द ही आराम हो जाएगा। घावों का इलाज करें। लौंग बहुत तीव्र होता है। घाव के इलाज के लिए जैतून के तेल में थोड़ा सा लौंग का तेल मिलाकर घाव पर लगाएं। यह घाव को ठीक करने में मदद करेगा। पाचन में सुधार। जी हाँ, भुना हुआ लौंग उल्टी, दस्त, आंत्र गैस और पेट के दर्द को कम करने में सहायता करता है। बस थोड़ा सावधान रहें क्योंकि लौंग बहुत तीव्र होता है, इसका ज़्यादा सेवन आपको परेशान कर सकता है। खांसी जुकाम। जी हाँ, अगर आप इस प्रकार इसका सेवन करते हैं तो आपको कभी भी खांसी जुकाम जैसी तकलीफ नहीं होगी। साथ ही अगर आपको सर्दी जुकाम है तो भी आप इसका सेवन कर सकते हैं क्योंकि इसके अंदर इजेनाल नामक पदार्थ पाया जाता है जो हमारे शरीर को गर्म करता है, जिससे हमारी सर्दी जुकाम ठीक हो जाती है।
एसिडिटी या कोई पेट संबंधी बीमारी, अगर आपको एसिडिटी या कोई पेट संबंधी बीमारी है तो इस प्रकार लौंग का सेवन करने से यह पूर्णतया ठीक हो जाएगी। पेट में दर्द, अगर आपके पेट में दर्द रहता है या फिर पेट में कीड़ों की शिकायत है तो भी आप इसका सेवन कर सकते हैं। मसूड़ों के अंदर दर्द हो रहा हो तो अगर किसी व्यक्ति को मसूड़ों के अंदर दर्द रहता है तो प्रतिदिन सुबह उठने के पश्चात दो या तीन लौंग का सेवन काफ़ी लाभदायक होता है। रक्त को ये साफ करता है। जी हाँ, प्रतिदिन दो लौंग भून कर खाने से आपके शरीर में बह रहा रक्त साफ होता है, जिससे आपके शरीर की सारी गंदगी खत्म हो जाती है। लौंग के आइए अन्य फायदों के बारे में भी जान लेते हैं। पाचन क्रिया का खराब होना, लौंग 10 ग्राम, सौंठ 10 ग्राम, काली मिर्च 10 ग्राम, पीपल 10 ग्राम, अजवाइन 10 ग्राम, इन सबको मिलाकर अच्छी तरह पीसकर इसमें एक ग्राम सेंधा नमक मिलाकर के रख लीजिए। इस मिश्रण को एक स्टील के बर्तन में रखकर ऊपर से नींबू का रस डाल दीजिए। जब यह सख्त हो जाए तब इसे छाया में सुखाकर 5-5 ग्राम की मात्रा में भोजन के बाद सुबह और शाम को पानी के साथ लीजिए, आपको लाभ होगा। गठिया रोग में लौंग भुना हुआ सुहागा, एलुआ एवं काली मिर्च 5-5 ग्राम, इन सभी को कूट करके पीस लें और घी ग्वार के रस में मिला करके चने के आकार के बराबर की गोलियां बनाकर छाया में सुखा लें। उसके बाद एक एक गोली सुबह शाम लेने से गठिया का रोग नष्ट हो जाता है। चक्कर अगर आपको आ रहा है तो सबसे पहले दो लौंग लें और इन लौंगों को दो कप पानी में डालकर उबाल लें। फिर इस पानी को ठंडा करके चक्कर आने वाले रोगी को पिलाने से चक्कर आना बंद हो जाता है। साइटिका में लौंग के तेल से पैरों पर मालिश करने से साइटिका का दर्द खत्म हो जाता है। टॉन्सिल का बढ़ना, एक पान का पत्ता, दो लौंग, आधा चम्मच मुलेठी, चार दाने पिपरमेंट के एक गिलास पानी में मिला करके काढ़ा बनाकर पीना चाहिए। टॉन्सिल बढ़ना कम हो जाता है। दांतों में अगर दर्द हो रहा है तो पाँच ग्राम नींबू के रस में तीन लौंग को पीसकर मिला लें। इसे दांतों पर मलें और खोखल में लगाएं। इससे दांतों का दर्द नष्ट हो जाता है। दमा या श्वास रोग में दो लौंग को 150 मिलीलीटर पानी में उबालें और इस पानी को थोड़ी सी मात्रा में पीने से अस्थमा और श्वास का रुकना खत्म हो जाता है। दांतों में अगर कीड़े लग गए हों तो कीड़े लगे दांतों के खोखल में लौंग के तेल को रुई में भिगो कर रखें। इससे दांत के कीड़े नष्ट होते हैं और दर्द कम होता है। अगर आपको कब्ज है तो लौंग 10 ग्राम, काली मिर्च 10 ग्राम, अजवाइन 10 ग्राम, लाहौरी नमक 50 ग्राम और मिश्री 50 ग्राम, इन सभी को पीसकर छानकर नींबू के रस में डाल दें। सूखने पर 5-5 ग्राम गर्म पानी से खाना खाने के बाद खुराक के रूप में लें, आपको लाभ होगा। अगर आपको कमर दर्द है तो लौंग के तेल की मालिश करने से कमर दर्द के अलावा अन्य अंगों का दर्द भी मिट जाता है। इसके तेल की मालिश नहाने से पहले करनी चाहिए ताकि आप नहा करके फ्रेश हो सकें। जी हाँ दोस्तों, तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।